रेंद कुमारोती एनेम न्यूस नगरपाल का चेर्मेन हेट को लिए आपको बतादू मैं इसमें खड़ा हूँ कार्याले मिनाश्य अगरवाल जी के हां और आपको बताता मैं चलता हूँ कि 10 साल जो गोला की शुबधाओं के लिए उन्होंने जो किया है साइध ऐसा भी तक क अब कोला का भाविस्ञ के हाथ में है और मैं मैं ने जिस हिसाब और को सजाया हूआ है उससे सारे लोग बगवत है देखिए यहाँ से संवाहनित नरेंजी भी है वकील साफ भी है आप सारे लोग देखिए क्योंकि जनता उन्हीं को चुनती है जो जनता के बारे में सोता मैं से ज्यादा कोई नहीं जानता मैं आज पेस होता हूं मैं से मैं आपके दस साल तो काफी अच्छे गए अब अगर चुनाओं में आप अध्यश्पत पर आती है तो जाने के लिए मुझे मौका दिया तो मैं सरप्रतम अपने समानित नगरवासियों को बहुत बहुत अपना नमश्कार और साधर अभिनंदन करती हूं और जैसा कि अभी आपने कोश्चन किया है कि नगर के लिए जो आपने दस साल में नहीं कर पाए आने वाले पांच सी पर अध्यक्षपर देते हैं तो मैं जो चूटे हुए कारे mogą से कर कि कि विकास प्रक्रिया है बहुत सा काम अब विकास के करते हैं तो कई तो पूरा करने का लेकिन आपने देखा होगा शेहर में हमने बहुत से हाईवास लगाए है पूरे शेर को जगमगाया है और अपन पक्की सड़कों का निर्मान किया है और भी सड़कों का चौड़ी का पिंग ट्वालेट भी महिलाओं के लिए और उसके वद आपने देखा है कि हरे भरे पेड़ शहर में जो भी शहर की जरूरत थी उसको पूरा करने में प्रयास किया लेकिन कुछ काम अधूरे रह जाते है कुछ और भी सपने थे कि मैं शहर के लिए और भी कुछ करू लेकिन पिछले पांच सालों में आपने देखा है कि बहुत ही विश्ण परिसितियां रही और जो व्यश्विक महामारी करोना जैसी को सभी पूरे विश्ण ने उसको जहला अपने शहर में और मैं भी उसे अच दर्क्ष बनाएंगे तो जो भी उनके मार्व दर्क्षन में उनके सहयोग से शहर के छूटे जो भी का रहे हैं वो पूरा करने का प्रयास करूंगे मैं अपने समाने नगरवासियों से कहना चाहूंगी कि आने वले चार तारीकों हमारे शहर का चुनाव है और इसमें अपना अमूले मत मुझे देकर मेरा चुनाव चिन सैनिक है तो मुझे विज़ाई बनाएं तो मैं आप सब के बीच में फिर आकर अपने शहर को एक विका कर पाऊं और अपने शहर का नाम ऐसा रोशन हो कि पूरे जिले में तो कहते हैं कि गोला बहुत अच्छा है लेकिन मैं चाहती हूं कि हमारे उत्तर परदेश में भी गोला गोकरनात का चोटी काशी के नाम से तो चोटी काशी बहुत सुंदर दिखे ऐसा मेरा प्रयास देखे जंता में आगोस देखिए मैं आपको बता दू कि जो चुनाओ चिन मैम को मिला है सेनिक सेनिक का मतलब है कि सरहाथ पर बैठ के हर मुसीबत को ले लेकिन हाथ सही बात है जो चिन भी मिला है सेनिक आप पैमले में में बता देखो इस सेनिक मैम की तरह कोई ना सेनिक ह हो सकता है कि कई परिस्तियां भी इनके बीच में आई और लेकिन उससे चुटका पाके भी उट रोडों को लेके हो या गोला का विक्सित को उसमें भी कई समस्य आपको दिखा हैं पता भी चलाते हैं आपकर समस्यां भी बहुत हैं नहीं जो अभी मैं अभी भी जो जा रही कि उसके लिए सबसे प्रतम प्रयास मेरा यही रहेगा कि शेहर के जो नाले हैं उसको किसी भी तरह से कवर करके कि गंदगी उसके अंदर ना जाए और उसको जैसे सफाई करने तो बहुत अच्छे तरीके से उसकी सफाई हो सके और जो शेहर की जल भराओ की समस्या आती है उसका भी निराकरन करने का मैं पूरा प्रयास करूंगी अब कि नेश्ट जो होगा वो ग्रीन पोजर्ट होगा क्योंकि बहुत सी सड़कें भी एसी रह भी गई हैं कि जहां पर पेड नहीं लग पाए तो मैं उसमें भी अपने जो शेहर के समाने दुकानदार हैं उनसे प् भी थेंगी तो गोला एक आपको एक नया लूग में दिखा और जंता की अवाज भी सुन लेगेए अब बोलिए जिनना पार जिनना पार जिनना पार आप देख सकते हैं जयोस कितना है और आपको बता दो हमारे सामने और आपको बता दें जनता में सबसे बड़ी बात दे है हमारे वकील साहब सिर्वास्तो जी चारे चुनाओं को देखते हुए मैम के साथ में लगे और मैम के साथ चारों तरफ चलना और अपने बातों से लोगों को लुवाना आज कुछ सब्द एनम न्यूज पर बोलिये जो चेर्मेन हमारी मिनाची जी को एक ऐसे जुनियून भरी बात बोलिये कि जिससे और जनता में आगोस आगा है पहले तो एनम न्यूज को मैं बहुत धन्यवाद दूँगा मानिया श्रिमती मिनाची गौाल जी चेर्परसन के रूप में छोटी कासी गोला को करनात की एनवरत दस वर्थ से सेवा कर रहीं उसे पहले भी कर रहीं क्लीन गोला ग्रीन गोला सुक्ष गोला बनाने के लिए क काम कर रहीं जो कारी कुछ दूरे रहे गए कुछ लोगों ने उसमें दिक्कतें पैदा की जनता जानती है उन सब को जनता जबाब देगी और जो काम रहेंगे उनको बढ़िया काम करेंगे क्लीन गोला क्लीन गोला बनाएंगे बढ़िया बहुत अच्छे नंगते शहर को पूरी दुनिया में इसका नाम छोटी काशी के रूप में जाना जाता तो और अच्छा इसको बनाने का काम भी करेंगे इस पार यहां पर हमारे रुआ में त्यस्ता निरेंट जी वखिल साब कुछ बोली भी मैं के लिए कुछ बोली हम लोग तो यहीं कहेंगा मिनाक्षिय जो वखील साब है सर्ड वार शोशियन आप देच जी है सर आप क्या कहना चाहते हैं इस चेर्मान चुनाव चल लहा है मेला उस बिस में आप क्या कहते हैं गोला नगर में पिछले दस वरसों से जिस तरीके से इस नगर को सजाने सवारने का काम मिनाक्षी जी ने किया है तो उन्ही के कंधे पर इस नगर की जिम्मेदारी रखेंगे ताकि आगे आने वाले समय में भी जो है नगर और विक्सित हो जैसा कि छोटे भाई ये भी मनोच जी ने कहा कि इसका नाम पूरी दुनिया में छोटी कासी का विख्यात है तो इसके और आगे जो इसके विकास के ल आने के लिए हम लोग क्रत संकल्प हैं मैं वकील संका ध्यक्ष हूं हमारे तमाम वकील आज दो पहर में यहां पर एकत्र हुए थे और सभी ने उनको समर्थन देने का साथ दिया है और हम अधिवक्तागण जिधर निकलेंगे तो एक माहौल तयार करने हैं हम लोग उरे देखे यहां पर पजनी जी हैं अब इंसे बिचार रगना जोता हूं क्या आपके विचार हैं माने मिनाक्षिया अग्रिवाल जी का सुनाओ एक व्यक्त नहीं लड़ रहा है अब गोला नगर के परिवार पूरे परिवार के मुखिया सुनाओ यह लड़ रहे हैं सब लोग अपनी जुम्मेदारी समझ रहे हैं और इसलिए अध्यक जी ने पूरे गोला नगर को पूरा परिवार माना है अपना तो परिवार के मुखिया होने के का परिवार का हर सदस्थ से इस तुनाओं में तुनाओं लड़ रहा है सबका सबलतन सबका असिरवाद रापता है भा मिनाक्षी अग्वाल जी को नगर की बाग्डोर सौप करके भागवान भोले नाच की धरती पर विकास कारी को अगे बढ़ाएगी इन्हीं जब्लों के साथ मैं देखिए अभी बात हो दी चेर्में के पने उन्होंने जिस हिसाब से बात करें आपको बता रहा दस साल के अं अंदर आज रोड़े ऐसी है कि गलियों के अंदर गलियां बनी है इंटर लॉयक कि अभी तक ऐसा नहीं आप किस बारी जो है मैं तिसरी बारी पर आ रही है चुनाओ घंटी बच चुकी है माना नकौलती कैमरामें स्रों मिस्रा के साथ जेहिंड